जय महाकाल दोस्तों, कमेंट सेक्शन में जय शनि देव लिखना बिल्कुल भी ना भूले। शनि देव की कृपा आप सभी लोगों पर बनी रहे। साल 2024 में शनि राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, लेकिन उनकी स्थिति में बदलाव आएगा, जिसका जिसका आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। मिथुन राशि के आठवें और नौवें भाव के स्वामी शनि कुंभ राशि में नौवें घर में रहेंगे। नौवां भाव भाग्य का होता है, लेकिन आपको साल 2024 में भाग्य का साथ पाने में देरी का सामना करना पड़ सकता है। इस वजह से आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। शनि के गोचर के प्रभाव से आपके लिए दूर स्थानों की यात्रा के योग बन सकते हैं। वहीं लंबी यात्राओं से आपको सफलता पाने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। आपको साल 2024 में यात्रा के मामले में योजना बनाने की जरूरत पड़ सकती है। मई 2024 के बाद आपके खर्चों में बढ़ोतरी होने के संकेत हैं। आपको किसी शुभ कार्यक्रम के आयोजन पर पैसा खर्च करना पड़ सकता है, जबकि आप थोड़ी फिजूल खर्ची भी कर सकते हैं। आपको अपने पिता की सेहत पर भी धन खर्च करना पड़ सकता है और इस समय आप दोनों के रिश्ते में भी खटास आने की भी आशंका है। आपको इस समय अपने भाग्य पर निर्भर रहने के बजाय मेहनत करने पर ध्यान देना चाहिए। आप मेहनत के दम पर ही अपने करियर में अच्छे परिणाम प्राप्त कर पाएंगे। वहीं आपके लिए नौकरी में स्थानांतरण के योग भी बन रहे हैं। इसके साथ ही आपकी आय में भी वृद्धि होगी, लेकिन उसके लिए आपको जीतोड़ मेहनत करने की जरूरत है। 29 जून 2024 से 15 नवंबर 2024 के बीच शनि वक्री स्थिति में रहेंगे और उनकी यह स्थिति आपके करियर और धन लाभ के मामले में फलदायी साबित होगी। इस समयावधि में आपको करियर के क्षेत्र में विदेश से नए अवसर मिलने की संभावना है। शनि गोचर 2024 के अनुसार इसके बाद 11 फरवरी 2024 से 18 मार्च 2024 के बीच शनि अस्त रहेंगे, जिससे आपको करियर में तरक्की मिलेगी और आपकी आय में अचानक वृद्धि होगी। शनि 18 मार्च 2024 तक कुंभ राशि में रहने वाले हैं और इस समय से आपका अच्छा समय भी शुरू हो जाएगा। आपको विदेश से नौकरी के अवसर मिलने की भी संभावना है और इन अवसरों को पाकर आप काफी संतुष्ट महसूस करेंगे। आशा करता हूं कि वीडियो की जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे इस प्रकार के वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।